दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Chrome ब्राउज़र अपडेट नहीं हो रहा है तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करें। मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताऊंगा hundred ten percent working trick के साथ। तो दोस्तों Google Chrome ब्राउज़र अपडेट नहीं हो रहा है तो इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए यहाँ से हमें बैक आना है और बैक आने के बाद दोस्तों जो जो सेटिंग मैं आपको बता रहा हूँ सभी सेटिंग आप देख लीजिए। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हमें इस तरीके से होम स्क्रीन पर आ जाना है और उसके बाद दोस्तों अब यहाँ पर हम प्ले स्टोर को ढूंढ लेंगे और प्ले स्टोर ढूंढने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर हम इस तरीके से इस पर लॉन्ग प्रेस करेंगे और लॉन्ग प्रेस करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर आएगा ऐप इन्फो, यहाँ पर देख सकते हैं, या हो सकता है तो डायरेक्ट आपको यहाँ पर आई का ऑप्शन मिले तो आप यहाँ पर ऐप इन्फो या आई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपके पास यहाँ पर पेज ओपन हो जाएगा। तो अब दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरीके से नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशन से नीचे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिस्ट्रिक्ट डाटा। तो अब दोस्तों यहाँ पर हम रिस्ट्रिक्ट डाटा यूजेज पर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम देख लेंगे कि हमारा मोबाइल नेटवर्क इस तरीके से टिक है कि नहीं। अगर टिक नहीं है तो यहाँ पर दोनों पर इस तरीके से टिक कर देंगे। तो सबसे पहले दोस्तों ये काम आपको कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर ओके पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से बैक आएंगे और बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे के साइड में यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलेगा क्लियर डाटा, देख सकते हैं। तो अब दोस्तों यहाँ पर हम क्लियर डाटा पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम क्लियर ऑल डाटा पर क्लिक करेंगे। लेकिन मान के चलिए दोस्तों कि अगर आपको यहाँ पर क्लियर डाटा नहीं मिलता है तो फिर आप यहाँ पर ऊपर आएंगे और ऊपर आने के बाद यहाँ पर आप स्टोरेज पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाएगा क्लियर डाटा, देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख लीजिए, जहाँ पर आपको क्लियर डाटा मिले वहाँ पर आप क्लिक कर लीजिए और उसके बाद यहाँ पर क्लियर ऑल डाटा कर दीजिए। उसके बाद ओके कर दीजिए और ओके करने के बाद दोस्तों अब यहाँ से हम बैक आएंगे और बैक आने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम फिर से प्ले स्टोर को ओपन करेंगे और प्ले स्टोर ओपन करने के बाद अब यहाँ पर हम सर्च बार पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम टाइप कर देंगे Chrome. इस तरीके से हम टाइप कर देंगे और Chrome सर्च करने के बाद दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूं कि मेरा Chrome ब्राउज़र अपडेट होता है कि नहीं, क्योंकि मेरा पहले तो अपडेट नहीं हो रहा था लेकिन अब मेरा Chrome अपडेट होता है कि नहीं। तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं मेरा Chrome ब्राउज़र यहां पर अपडेट होना स्टार्ट हो चुका है, देख सकते हैं। मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखा दिया हूं कि Chrome ब्राउज़र अपडेट नहीं होता है तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा Chrome फाइनली अपडेट हो चुका है। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट जरूर कीजिए और चैनल पर आप पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए ट्रिक के साथ।